नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। आज गोवर्धन पूजा है और आप सब गौ माता को कुछ ना कुछ जरूर खिलाते हैं, जैसे कि गौ माता को गुड़ और चने खिलाने से क्या फायदा होते हैं, गौ माता को अगर रोटी खिलाते हैं तो इससे क्या फायदा मिलता है, गौ माता को हरी घास खिलाने से क्या फायदा मिलता है और हमें हरी घास क्यों खिलाना चाहिए, तिल के लड्डू खिलाने से क्या फायदा मिलता है, सारे जानकारी इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने की प्रयास करूंगा। देखिए, क्षमा चाहूंगा, आज मैं आप लोगों को लेट से वीडियो दे रहा हूं क्योंकि मेरे भी अभी थोड़ा सा पूजन पाठ की वजह से स्वास्थ्य खराब हो चुका है, क्योंकि रात्रिकालीन में हमें जो साधना करना पड़ा था। चलिए, आज के जो वीडियो का विषय है बहुत ही सुंदर है। तो आज मैं आप लोगों को गौ माता के, गौ माता को आप में से अधिकतर बहुत सारे लोग जो हैं गौ माता को रोटी जरूर खिलाते होंगे। रोटी खिलाते हैं तो गौ माता को रोटी खिलाने से वास्तव में हमें क्या फायदा मिलते हैं, हमें गौ माता को रोटी क्यों खिलाना चाहिए, सारे जानकारी इस वीडियो में बताऊंगा। इसके बाद बताऊंगा गौ माता को तिल के लड्डू खिलाने से क्या फायदा मिलता है और गौ माता को अगर कोई भी व्यक्ति अगर पूरे विश्वास के साथ सच्चे मन के साथ अगर ग्रास खिलाया जाए, ग्रास के मतलब कुछ भी चीज खिलाया जाए तो उससे क्या फायदा मिलता है, हरी घास से क्या फायदा मिलता है। देखिए, अगर आज के वीडियो मिस करते हैं तो फिर आपको बाद में पछताना पड़ेगा। इस प्रकार ज्ञान भरी कोई भी व्यक्ति आप लोगों को जानकारी नहीं बताएंगे। जानकारी बताने से पहले, वीडियो में आगे पढ़ने बढ़ने से पहले आप सभी दर्शकों से गुजारिश करना चाहूंगा, कमेंट बॉक्स में जय गौ माता जरूर लिखना, क्योंकि आज गोवर्धन पूजा, गोवर्धन पूजा के दिन खासकर गौ माता की हम सब पूजा करते हैं और भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं गौ माता की पूजा की है। गौ माता सभी देवी देवताओं में सबसे ज्यादा पूजनीय और आदरणीय है, क्योंकि गौ माता ने समस्त देवी देवताओं को अपने हृदय में स्थान दिए, अपने शरीर में स्थान दिया। यहाँ तक कि जब किसी व्यक्ति की मृत्यु होती है, जब व्यक्ति मृत संज्ञा में पड़े होते हैं तो गौ माता की पूंछ को ही बिल्कुल ही छुआए जाते हैं और ऐसा माना जाता है कि गौ माता के मृत जो है मरते समय अगर कोई भी व्यक्ति मृत आसन में हो तो ऐसे व्यक्ति अगर गौ माता की पूंछ छुए तो ऐसे व्यक्ति बहुत ही आसानी से बिना किसी कष्ट के बैतरणी नदी को पार कर जाते हैं। जीते जी गौ माता हमें सुख देते हैं देते हैं, जैसे कि अमृत रूपी हमें दूध प्रदान करते हैं। गौ माता के दूध से ही हम सब घी निर्मित करते हैं। घी हमारे शरीर को बलिष्ठ बनाता है, मजबूत बनाता है, ये हमारे शरीर को वज्र जैसा करता है। तो जीते जी हमें सुख देता है देता है। जैसे व्यक्ति की मृत होता है तो ये बैतरणी नदी से भी हमें पार कराने का काम करते हैं। इसलिए गौ माता हमारे लिए आदरणीय है, पूजनीय है। गौ का स्थान सभी देवताओं में अति उत्तम है, सभी देवी देवताओं से भी उत्तम है। इस वीडियो में जानते हैं, अगर हम सब जो है गौ माता को रोटी खिलाते हैं, आप भी गौ माता को रोटी जरूर खिलाते होंगे, तो हम गौ माता को रोटी खिलाते हैं तो इससे क्या फायदा मिलता है, दस से बारह फायदा बताऊंगा, वीडियो को ध्यान से देखना।
और हाँ, कमेंट बॉक्स में जय गौ माता जरूर लिखना, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इस प्रकार की जानकारी सभी को होना जरूरी है। ऐसा माना जाता है कि जो लोग गौ माता को रोटी खिलाते हैं तो उनको जितने भी उनके पीढ़ी दर पीढ़ी होती है, हर पीढ़ी में उन्हें उन्नति मिलना शुरू हो जाती है, हर प्रकार के उन्हें विकास प्राप्त होना शुरू हो जाते हैं, उनके पास सभी प्रकार के सुख सुविधा हासिल होते हैं। यदि आप भी उन्नति करना चाहते हैं, तरक्की प्राप्त करना चाहते हैं तो गौ माता को रोजाना रोटी जरूर खिलाइए। शास्त्रों में लिखे इसके रोटी खिलाने से निम्न प्रकार के और भी फायदा मिलते हैं। ऐसा माना जाता है कि गाय को गुड़ के साथ अगर रोटी खिलाया जाए तो ये बहुत ही शुभकर होता है। गाय को गुड़ के साथ रोटी खिलाने से अलौकिक ताकतों की मदद मिलती है। ऐसा करने से जो अलौकिक ताकत होती है, जिसे हम देवी ताकत भी बोल सकते हैं, ये सब देवी ताकत हमें कदम कदम में सहायता करते हैं, क्योंकि गौ माता के रोम रोम में हर प्रकार के देवी देवता होते हैं। रोटी खिलाने से गौ माता तृप्त होते हैं और गौ माता तृप्त होते हैं तो उसके अंदर में निवासित जितने भी देवी देवता होते हैं, दिव्य शक्तियां होती हैं, अलौकिक शक्तियां कहे गए, सब हम, हम पे बहुत प्रसन्न होती हैं, हमें अनेकों प्रकार के आशीर्वाद प्रदान करते हैं, हमें सहायता प्रदान करते हैं। दोस्तों गौ माता को रोटी खिलाने का एक और गजब का फायदा है कि हर बिगड़े काम को बनाने लगती है। यदि क-, किसी भी कार्य को आप कर रहे हैं, नहीं हो पा रहे हैं, आप काफी मेहनत करने के बाद भी उस कार्य में सफलता नहीं प्राप्त कर पा रहे हैं, तो गौ माता को गुड़ के साथ रोटी खिलाइए, आपके हर बिगड़े काम बनने लगेंगे। आप में से अधिकतर लोग बोलते हैं ना कि गुरु जी हम काफी मेहनत करें, हमारे काम बिगड़ते जा रहे हैं, लेकिन हमें सफलता नहीं मिल रही है, तो गौ माता को रोटी खिलाइए। और भी गौ माता को रोटी खिलाने के फायदे, जैसे कि आप कोई क्षेत्र में जा रहे हैं जो आपके लिए नया है और आप चाहते हैं कि उस क्षेत्र में आपको सफलता मिले, तो गौ माता को रोटी खिलाने से उस क्षेत्र में आपको सफलता जरूर मिलती है। गौ माता को रोटी खिलाने से सभी प्रकार के लाभ भी प्राप्त होते हैं और पुण्य के प्राप्त, प्राप्ति होती है। बहुत से लोग पुण्य कमाने के इच्छुक होते हैं, तीर्थों की यात्रा नहीं कर पाते हैं या फिर जो चार धाम यात्रा कहे गए हैं सारे धाम की यात्रा नहीं कर पाते, पुण्य प्राप्त करने की इच्छुक होते हैं। तो इस प्रकार के लोगों को क्या करना चाहिए? गौ माता को रोटी खिलाना चाहिए, गौ का दान करना चाहिए। किसी योग्य ब्राह्मण को गौ का दान करे, गौ का, गौ माता को रोटी खिलाइए। बिल्कुल ही सबसे बड़ा दान माना जाता है गौ का दान। जीते जी आपको सुख देंगे, मरने के बाद भी आपको ये मोक्ष प्रदान कराएंगे। साथ ही साथ गौ माता को रोटी खिलाते हैं तो आपके पुण्य में बढ़ोतरी होता है। गौ माता को रोटी खिलाने का एक और गजब का फायदे के संसार के सभी सुख प्राप्त होते हैं। जो इंसान रोजाना गौ माता को रोटी देता है उसे संसार के सभी सुख मिलते हैं और उनके बच्चे भी काफी बेहतरीन जीवन जीते हैं। अर्थात उनके जो बच्चे होते हैं वो बिगड़ते नहीं, जैसे कि औरों के बच्चे की तरह जो शराबी होते हैं, इस प्रकार के आगे चल करके वो बच्चे शराबी नहीं होते। आगे चल करके ऐसे व्यक्ति अध्यात्म उन्नति करते हैं, धर्म के मार्ग पे चलते हैं। आजकल हर इंसान कोई ना कोई बड़ा हर इंसान की इच्छा होती है, लेकिन काफी कोशिश करने के बाद भी पूरी नहीं हो पाती। इसलिए जो इंसान गौ माता को रोटी खिलाते हैं, रोटी खिलाना शुरू कर देते हैं, तो गौ माता उनकी हर प्रकार की इच्छा को पूर्ण करती है। आजकल इच्छा के अभाव में व्यक्ति के जीवन नर्क जैसा भी गुजरता है, तो गौ माता को रोटी जरूर खिलाइए। इसके बाद यदि आपके ग्रह खराब चल रहे हैं और आपको किसी ने बताया है तो इसका मतलब है कि आपको गौ माता को रोटी जरूर खिलाना चाहिए। यदि आप गौ माता को रोटी खिलाते हैं तो आपके ग्रह शुभ फल देना शुरू कर देते हैं। बहुत से लोग अपने ग्रहों को अनुकूल करने के लिए गौ माता को रोटी देते हैं। यदि आपको पता नहीं तो आपके ग्रह में अगर आपको लगता है कि कोई ग्रह कमजोर है जिसके कारण आपकी उन्नति नहीं हो पा रही है, फिर शनि है, राहु, केतु, मंगल, किसी भी ग्रह की पीड़ा आपको सता रहे हैं, आपको समझ में भी नहीं आ रहे कि कौन से ग्रह आपको अनिष्ट फल दे रहे हैं, तो सच्चे मन के साथ, पूरे विश्वास के साथ घर में बनाए जाने वाले प्रथम रोटी, दो रोटी आपको गौ माता के लिए निकाल देना है और नित्य आपको सुबह शाम दो रोटी गौ माता को खिलाना है। ज्यादा दिन आप सेवा नहीं करना चाहते तो कम से कम एक महीने तक गौ माता को रोटी खिला करके देखें, ग्रहों के जो आपको दुष्प्रभाव मिल रहे हैं समाप्त हो जाएंगे, अर्थात चार से पांच दिनों में इसका रिजल्ट मिल जाते हैं। इसके बाद बहुत से लोग गरीब होते हैं जिनके बिजनेस सफल नहीं हो पाते, ये फिर बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो कि एक वक्त की रोजी रोटी नसीब नहीं कर पा रहे हैं, तो ऐसे व्यक्ति काम करे, स्वयं को भूखा रख करके दो दिन तक गौ माता को अपने कुछ हिस्से गौ माता को रोटी देना शुरू कर दीजिए। आपके कार्य में ऐसा उन्नति मिलेंगे, आपको ऐसा धन दौलत की प्राप्ति होगा जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते। देखिए, विश्वास में देवी देवता है, ये जो गौ माता की आप सेवा करें इसमें आपको श्रद्धा होना भी चाहिए। क्रोध रूप या फिर आप जो है लोभवश करेंगे तो आपको फायदा नहीं मिलेंगे। पूर्ण निष्ठा के साथ साथ भक्ति होना भी जरूरी है। और यह भी माना जाता है गौ माता को ताजा रोटी खिलाने से सभी प्रकार के विघ्न बाधा दूर होती हैं, जो भी विघ्न बाधाएं वह दूर होती हैं और पितृ दोष भी दूर होते हैं। आप में से देखता लोगों को ऐसा है ना कि बहुत से लोगों को पितृ दोष लग जाते हैं और जिन्हें पितृ दोष लग जाए ऐसे व्यक्ति के घर में केवल कंगाली और बीमारी आती है। पितरों को मोक्ष प्राप्त करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपकी जो मृत पितृ हैं किसी न किसी माध्यम से जो अर्ध मृत्यु को प्राप्त किए, आप चाहते हैं उन्हें मोक्ष मिले, तो गौ माता को रोटी जरूर खिलाइए। अब इस वीडियो में मैं आप लोगों को गौ माता को गुड़ और चने खिलाने के फायदा बताऊंगा। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको सभी प्रकार के भौतिक एवं अलौकिक सुखों की प्राप्ति हो और आप चाहते हैं कि आपको तीव्र तीव्र रूप से पुण्य की प्राप्ति हो, तो गौ माता को प्रत्येक मंगलवार के दिन गुड़ और चने जरूर खिलाना चाहिए। ऐसा माना जाता है गुड़ और चने खिलाने से गौ माता को हनुमान जी महाराज बहुत प्रसन्न होते हैं और ऐसे व्यक्ति को सभी प्रकार के लौकिक और अलौकिक सभी प्रकार के सुख प्रदान करते हैं, सभी प्रकार की भक्ति प्रदान करते हैं। इसके बाद आप में से ऐसे लोग होंगे जो सोच रहे होंगे कि गौ माता को तिल के लड्डू खिलाने से क्या होते हैं। देखिए, गौ माता को अगर आप मोदक खिलाते हैं फिर तिल के लड्डू खिलाते हैं, ध्यान से सुनिए, तो गौ माता को तिल के लड्डू खिलाने से आपके तिल तिल में बढ़ोतरी होता है। कहने का मतलब है कि आपके धन्य धान में ऐसा बढ़ोतरी होगा जो कि सात पीढ़ी तक स्थायी रूप से चलता है। सात पीढ़ी तक आपके धन खत्म नहीं होता। गौ माता को तिल के लड्डू खिलाने से पुण्य की भी प्राप्ति होता है, अच्छा तो पुण्य की प्राप्ति होती है, न समाप्त होने वाला पुण्य की प्राप्ति होता है। गौ माता को तिल के लड्डू खिलाने से भगवान विष्णु भी बहुत प्रसन्न होते हैं। तो आप जो है ऐसा नहीं कि आज गोवर्धन पूजा है तो आज ही आप ये कार्य कर सकते हैं। जब भी आपको टाइम मिले गौ माता को रोटी जरूर खिलाइए, गौ माता को चने और गुड़ खिलाइए, आप तिल के लड्डू भी खिला सकते हैं, गौ माता को बतासे भी खिला सकते हैं, गौ माता को अन्न भी खिला सकते हैं। अन्न खिलाना भी बहुत ही श्रेष्ठ कर कहे गए हैं। तो पुण्य बढ़ाने के लिए, अपने धर्म में वृद्धि करने के लिए, अपने पुण्य को बढ़ाने के लिए, अपने अध्यात्म उन्नति करने के लिए, धनवान बनने के लिए, गुणवान बनने के लिए, विपरीत परिस्थिति में फंस जाए, कुछ समझ में ना आए तो गौ माता को आप जो है कुछ न कुछ जरूर ग्रास खिलाइए, आपको विपरीत परिस्थिति से गौ माता तत्काल उबार लेते हैं। तो एक बार सच्चे मन से कमेंट बॉक्स में गौ माता की जयकारा जरूर लगाना और इस वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और हाँ, इस वीडियो को अपने तक सीमित मत रखना, इसे आगे जरूर शेयर करना। हो सकता है कोई व्यक्ति इस वीडियो को देख करके गौ माता को कल से ग्रास खिलाना शुरू कर दे तो उनको भी काफी पुण्य की प्राप्ति होगी। और आप जो वीडियो शेयर करे रहेंगे तो आपके द्वारा शेयर किए गए वीडियो से उन्हें जानकारी प्राप्त होगा तो आपको भी पुण्य की प्राप्ति होगी, आपको भी अच्छा धन दौलत सुख संपत्ति हर चीज की प्राप्ति होगी गौ माता की कृपा से। तो आज की जानकारी पर यहीं पर समाप्त करता हूं दर्शकों। यह जानकारी कैसा लगे हमें जरूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार।